काशी मैं कहल जाला कि एवाँ सातवार और नव तयोहार होला कहले का मतलब यह हो कि एवाँ रोज रोज नया नया तयोहार मनावला जाला आज के यही प्रसंग में यहां जुटल आप सब लोगन के प्रणा महार उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदि बेन पतेल यशश्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाजी मन्च पर उपस्तित यूपी सरकार के मंत्रीगण साउसदगण सभी विधायक और बनारस के मेरे प्यारे भाई और बहनों मैं सबसे पहले तो आप सब का रिदे से धन्यवाद करना चाहता हूँ विधान सभा के चुनाव के समय मैं आप सब के बीच आया था और उत्तर प्रदेश में दुबारा सरकार बनाने के लिए आप सब की मदद मांगी थी लेकिन आप उत्तर प्रदेश के लोगों ने और मेरी काशी के लोगों ने जो समर्थन दिया जो उमंग और उसा के साथ मेरा साथ दिया इसलिए मैं आज जब चुनाव के बाद पहली बार आपके बीच आया हूँ आदर पुरवक काशी वाशियों का उत्तर प्रदेश वाशियों का रजय से धन्यवाद करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ दिव्य भव्य नव्य काशी में पिछले आठ वर्सों से विकास का जो उत्सव चल रहा है आज उसको हम एक बार फिर गती दे रहे हैं काशी हमेशा से जिवन्त निरंतर प्रवामान रही है अब काशी ने एक तस्वीर पुरे देश को दिखाई है जिसमें विरासत भी है और विकास भी है ऐसी विरासत जिसे भव्य दिव्य और नव्य बनाने का काम निरंतर जारी है ऐसा अबिकास जो काशी की सडकों, गलियों, कुंडों, तालाबों, गाटों और पाटों रिल्वे स्टेशन से लेकर एरपोर्ट तक में निरंतर गतीमान है काशी में एक प्रोजेक्ट खतम होता है, तो चार नए प्रोजेक्ट शुरू हो जाते हैं आज भी यहाँ सत्रा सो करोड रुपिय से अधिक के दरजनों प्रोजेक्ट का लोकारपड़ो और चलान्यास हुआ है काशी में सडक, पानी, बिजली, स्वास्थ, सिक्षा, स्वच्चता और सुन्दरी करन से जुड़ी हजारों करोड रुपिय की परियोजनाए पूरी हो चुकी है हजारों करोड रुपिय के प्रोड़क्ट प्रोजेक्ट उस पर यहाँ काम लगाता जारी है भाई और बेनों काशी की आत्मा अविनासी है लेकिन काया में हम निरंतर नमिंता लाने के लिए जी जान से प्रयास कर रहे हैं हमारा विकास काशी को और ज़्यादा गतिशिल प्रगतिशिल और संवेदन सिल बनाने का है काशी का आदुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर गतिशिल्ता को बढ़ा रहा है सिक्षा, कौशल, परियावराण, स्वच्चता, व्यापार के लिए जब प्रोथसान मिलता है नए संस्थान बनते हैं आस्ता और आध्यात्म से जुड़े पवित्र स्थानों की दिव्यता को आदुनिक भव्यता से जोड़ा जाता है तब विकास प्रगतिशिल होता है जब गरीबों को घर बिजली, पानी, गैस, टॉइलेट जैसी सुविदाएं मिलती है नाविकों, बुनकरों, हस्त सिल्पियों रेडी पट्री वालों से लेकर बे घरों तक सभी को लाब मिलता है तब विकास सम्वेदन सिल होता है आज इस कारकम के दोरान जो लोकारपण और सिलान्याज हुए उनमें गतिशिल्ता, प्रगतिशिल्ता और सम्वेदन सिल्ता तीनों की जलक है मेरी कासी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास का बहतरीन उदारण है भाई और बहनों, आपने मुझे अपना सांसत बना कर भी सेवा का मोका दिया है इसलिए जब आप लोग कुछ अच्छा काम करते हैं तो मुझे दो गुनी खुशी मुझे हो जाती है मुझे मेरा अनन्द और बढ़ जाता है काशी के जागरुप नागरिकों ने जिस तरह देश को दिशा देने वाला काम किया है उसे देखकर मैं बहुत आनन्दित हूँ काशी के नागरिकों ने पूरे देश को संदेश दिया है कि शौर्ट कट से देश का भला नहीं हो सकता कुछ नेताओं का भला हो जाए ना देश का भला होता है ना जनता का भला होता है मुझे आद है 2014 में आने के बाद काशी में बहार से आने वाले लोग सवाल करते थे कि यहां इतना कुछ अव्यवस्तित है यह सब ठीक कैसे होगा यही लोग पुछते थे ना उनकी चिंता भी सही थी बनारस में जिदर नजर डालो वहां सुधार की बदलाव की गुणजाईश नजर आती थी साप लगता था कि बनारस की स्थिती सुधारने के लिए दसकों से कोई काम हुआ ही नहीं है अब ऐसे मैं किसी और के लिए सौर्ट कट चुनना बहुत आसान था लोगों को ये दे दो वो दे दो इससे ज़्यादा उसकी सोच जाही नहीं पाती कौन इतनी मेहनत करे कौन अपना सर खपाए कौन पसीना बहाए लेकिन मैं बनारस के लोगों की दाद दूँगा कि उन्होंने सही रास्ता दिखाया सही रास्ता चुना उन्होंने दो टूँग कह दिया कि काम ऐसे हो जो वर्तमान तो ठिक करे ही बविष्ट में भी कई कई दसकों तक बनारस को लाब पहुचाए मेरे प्यारे कासिवासि भाईयों बेनों मुझे बताइए जो काम हो रहा है वो बविष्ट के लिए भी काम आने वाला है ना आने वाली पीडियों को भी काम आने वाला है ना यहां के युवाओं के भविष्ट को उजवल बनाने वाला है ना सारे हिंदुस्तान को कासी की तरफ खींच लाएगा कि नहीं लाएगा सारा हिंदुस्तान कासी देखने आएगा कि नहीं आएगा साथियो आज हम देख रहे हैं कि जब दुर्गामी प्लानिंग होती है तो किस तरह नतीजे भी निकलते हैं बीते आठ वर्षों में काशी का इंफ्रास्ट्रक्टर कहां से कहां पहुँच गया है इससे किसान हो, मद्दूर हो, व्यापारी हो, सभी को लाब हो रहा है व्यापार बढ़ रहा है, कारोबार बढ़ रहा है, तूरिजम में विस्तार हो रहा है रिक्षा वाला भी कह रहा है साथ दिन पर इतना काम मिल रहा है और ये जो सड़के बन रही है ये जो गरीबों के गर बन रहे है जो पैपलाइन बिच रही है इनमें जो सामान लगता है उसे सिमेन स्टील और निर्मार से जुड़े दुसरे उद्योगों का छोटे मोटे दुकानदारों का उनका भी बिजनेस बढ़ रहा है यानि ये वारा नसी और इस पूरे छेत्र में रोजगार का भी एक बहुत बड़ा माज़्यम बन रहा है बनारस के लोग जिस दुरगामी सोच पर चले आज उसका लाफ पूरे छेत्र को हो रहा है आज काची के चारों तरब देखे तो रिंग रोड चौड़े नेशनल हाइवे हो बाबतपुर सिटी लिंक रोड हो आशापुर आरोबी चौका गाठ लहर तारा फ्राइव वार महरमूर गंज, मनवाडी, प्राइव वार ये सब बनारस के लोगों का जीवन कितना आसान बना रहे है रेल ओवर ब्रीच, वरुणा पर ब्रीच जब बन जाएंगे इस से बनने से ये सुविदा और बढ़ने वाली है आज काशी की तीन और सडकों के चोड़ी करण का काम शुरू हुआ है इस से मव, आजमगट, गाजीपूर, बलिया, बदोही, मिर्चापूर जैसे अनेक जनपदों से आना जाना आसान होगा और काशी में जाम की परेशानी भी कम होगी भाई और बेनों, शहरों की इन चावड़ी सडकों को आसपास के गावों से जोड़ने के लिए आज जनपद की नव सडकों का सेलान्याद भी हुआ है इन सडकों से बारिस के मौसम में जो मुष्टिलें आसपास के गावों के किसानों, नव जवानों को शहर आने में होती है, वो दूर होने वाली है योगी जी की सरकार, तैसीर और ब्लॉक मुख्याले को जिला मुख्याले से जोड़ने के लिए चावड़ी सडकों पर जो काम कर रही है वो काम भी बहुत सरानिया है आज सेवापुरी को बनारत से जोड़ने वाली सडक के चावड़ी करन पर भी काम शुरू हुआ है ये जब पूरा हो जाएगा तो वारानसी जन्पत की सभी तैसील और लॉक मुख्याले साथ मीटर चावड़ी सडकों से जूड़ जाएंगे भाई और भेनो अब सामन दर्वाजी दिखा रहा है पांस आ गया है दर्वाजी खटखटाने लगा है सावण सावण अब बहुत दूर दही है देश और दुनिया से बाबा के भग्दा पारी संख्या में काशी आने वाले विश्वना दाम परियोजना पुरी होने के बाद ये पहला सावन उत्सव होगा विश्वना धाम को लेकर पूरी दुनिया में कितना उत्सा है ये आपने बीते मैनों में खुद अनुभव किया है मुझे बताया गया है कि गर्मी के मौसम के बावजूद भी इस बार रो जाना और अभी योगी जी भी बता रहे थे रोजना लाखोस दलों ने काशी विश्वना धाम के दर्षन किये सावन के दौरान भी यहां के यहां बाबा के भक्तों को दिव्य और भग्य और नम्य काशी का भी अनुभव मिलेगा भाविय और भेनों दुनिया भरके सद्धालूओं को परियटकों को काशी में आस्था और आध्यात्म का निर्बाद अनुभव मिले ये हम सभी का कमिट्मेंट है हमारे हाँ पहले जब कोई तीर से आतरी आता था तो गाउं में उसे लोग अपने घर बुला कर खाना खिलाते थे हर प्रकार से सेवा करते थे हमारे काशी में भी पहले यही परंपरा थी जो बाहर ते लोग आते थे उनके यहां यह अजमान होते थे उनको वह अपने घर में रख लेते थे व्यवस्ता करते थे भावना यह थी किस रध्धालू को किसी तरह की असुविदा नहो इसी भावना पर हमारी सरकार भी चल रही है काशी भैरव यात्रा नवगवरी यात्रा नवदुरगा यात्रा अस्च बिनायक यात्रा आस्ता कि ऐसी हर यात्रा सुगम हो इसके लिए सरकार सुविदाओं का निर्मान कर रही है पंचकोशी परिक्रमा के रास्ते में अनेख जगह विश्राम के लिए पुजापाट में सुगमता के लिए व्यवस्ताएं तैयार की जा रही है काशी की पहचान यहां की गलियां और गाटों को साप सुथरा और सुव्यवस्तित बनाना हो या फिर गंगाजी को निर्मल बनाने का संकल्प हो इस पर भी तेज़ गती से काम चल रहा है भाईयों बहनों हमारे लिए विकास का आर्थ सिरफ चमक दमक नहीं है हमारे लिए विकास का आर्थ है गरीब दलीद बंचीद पिछडे आजिवासी माताए बेने इन सब का ससक्ति करन आज पीएम आवाज योजना के तहर वारा नसी के छेसो से अधिक गरीब परिवारों को अपना पक का घर मिला है याने छेसो नए लगपती बन गए जिन साथ क्यों के घर का सपना आज पुरा हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई और उन परिवार की माताओ बेनों को विशेश बधाई क्योंकि हमारी कोसिद रहती है कि घर बने वो मा बेनों के नाम पर होना चाहिए और इसलिए उनको विशेश बधाई हर गड़ी परिवार को पका घर देना और हर ग्रामिन परिवार को पाइप के पानी से जोड़ना इन संकल्पव पर हम तेजी से काम कर रहे हैं जल जीवन मिशन के तहट दर्जनों पानी की परियोजनाओं पर काम सुरू हो चुका है इन से हजारों परिवारों को विशेश रुपसे बहनों को इससे बहुत सुविदा होगी निराश्रिक माताओं बहनों बेटियों के लिए बने आश्रह जुरू से भी सबका विकास की भावना सतकत होगी बाई और बहनों ऐसा सर्वसपर्शी सर्वहितकारी विकास और यहीं तो सूसासन है आप देखिए रेडी ठेले पट्री पर छोटा छोटा कारोबार करने वाले साथियों को कितनी मुश्किले आती थी अब गदोलिया से दसास्व मेग के बीच गवरोपद भी बना है तो वहाँ अब दसास्व मेग संकुल भी बनने जा रहा है यह संकुल रेडी पट्री को सुविदाओं के साथ अपनी दुकांदारी का भी अवसर देगा चौका गाट लहरतारा फ्लाई ओवर इसके नीचे लगबाग दो किलोमेटर लंबा एक विशेश वेंडिंग जॉन डेवलप किया जा रहा है सारणात में भी बुद्धिस सरकिल के निर्मार का जो कामाज से शुरू हुआ है वहाँ भी रेड़ी पट्री वाले साथियों के लिए विशेश सुविदाओं का निर्मार होगा साथियों आपने SCZ, Economic Corridor जैसी व्यवस्ताओं के बारे में बहुत सुना होगा लेकिन रेड़ी पट्री वालों के लिए Special Jones भी आप कासी में बनते देख रहे हैं सुविदाई नहीं PM स्वनिदी योजना के तहर पहली बार स्ट्रीट वेंडर्स को बैंक लोन मिलना शुरू हुआ है अभी तक देजबर में लगबग 33 लाग साथियों को इसके तहर आसान रण मिल चुका है जिसमें से हजारों साथी मेरी काशी की भी है साथियों हमारी सरकार ने हमेशा गरीब की समस्यों का समाधान करने का प्रयास किया है उसके सुख दुख में साथ देने का प्रयास किया है करोना की मुप्त वैक्तिन से लेकर गरीबों को मुप्त राशन की विवस्ता तक सरकार ने आपके सेवा का कोई आउसर छोड़ा नहीं है बीते वर्षों में जिस प्रकार डिजिटल इंफ्रास्रेक्टर को सुधारा गया है उससे भी बड़ा लाब गरीब और मद्यमबर को हुआ है आज बनारस के आप लोग साक्षी हैं कि किस तरह मुबाईल फोन सस्ते हुए कॉल करना तो करिब-करिब फ्री हो गया है जीवन आसान हो रहा है कमाई के नए साधन खुल रहे हैं देश में फोन और इंटरनेट यूजर दिन दिन बढ़ रहे हैं तो इसके जुड़े बिजनेस का भी विस्तार हो रहा है कम निवेस में युवाओं को इससे जुड़ी सर्विस में रोजगार के अउसर बने हैं इसी प्रकार जो पांच लाख रुपिय तक का इलाज हमने मुप्त किया है उससे गरीबों की बहुत बड़ी चिंता दूर हुई है इससे वो गरीब भी अस्पताल जाने की हिम्मत जुटा पा रहा है जो कभी पैसे के अभाओं में इलाज से बचते थे यानि अस्पतालों की डिमान बढ़ रही है Medical College की डिमान बढ़ रही है बीते कुछ वर्षों में हमने UP में ही दर्जनों नए Medical College बनाए है या काशी में ही Cancer के इलाज से लेकर तमाम बिमारियों के आदुने के इलाज का कितना बड़ा Network तयार किया गया है साथ कियो एक तरफ हम देश के सहरों को दूआ मुक्त करने के लिए CNG से चलने वाली गाड़ियों के लिए सुविदाओं का विस्तार कर रहे है वहीं दूसरी तरफ हम गंगाजी का ध्यान रखने वाले हमारे नाविकों की डीजल और पैट्रोल से चलते वाली नावों को CNG से जोड़ने का भी विकल्प दे रहे है गाड़ पर स्थित देश का पहला CNG स्टेशन काशी में है और इस बात का काशी गर्व कर सकता है डीजल पैट्रोल से चलने वाली 650 नावों मैं से 500 को CNG की सुविदा से जोड़ा जा चुका है इस सुविदा से परियट्रकों को शांती से गंगाजी के दर्सन करने का सुख मिलेगा परियावरन को लाभ होगा वही नाविकों के इंदन पर होने वाले खर्च में भी बहुत कमी आएगी यानि कम खर्च में अधिक कमाई के रास्ते खुलेंगे भाई और बैनों काशी ग्यान आस्था आज धात्मगी नगरी तो रही है यहां खेल कुद की भी एक समर्द्य परंपरा है और आज एरपोर्ट चे यहां तक सब खिलाडियों से मेरा मिलना हो रहा है सारे मेरे खिलाडि साथी वाँ मेरे सामने बैटे है इस तरफ भी खिलाडियों का पुरा जमगट है आज मैं उनका उच्छा और उमंग देख रहा हूँ मुझे लगता है कि यह काशी में जो स्टेडियम बन रहा है वो अब काशी को नई उचाई पर ले जाने वाला है यहां के अखाड़े कसरफ और कुस्ती से फिटनेस के लिए प्रोथ्षान देने है आज भी नाग पंजबी के दिन हम इन अखाड़ों में पुराने समय की जलग देख सकते हैं लेकिन खेल कुछ सिर्फ फिटनेस और मनौन जनगाई नहीं बलकि राष्ट के गवरों को बढ़ाने और बहतर केरियर का भी बहतरी माध्यम है बीते वर्षों में वारानसी सहीद पुरवान चल के अनेक खेलाड़ियों ने अंतर राष्ट्रे स्तर पर अच्छा प्रदसन किया है सरकार का ये निरन सर्प्रयास है कि ऑलिम्पिक स्पोर्ट से जुड़े हर खेल की आदुरिक सुविदाय है हमारे कासी में तैयार हो आज जिस स्टेडियम पर हम ये जनसभा कर रहे हैं वो बहुत ही जल्द विश्वस्तरिय सुविदाओं से लेस होने वाला है च्छा दसक पहले बने स्टेडियम में 21 सदी की सुविदाय तैयार की जाएगी यहाँ 20 से अधिक गेम्स के लिए अल्ट्रा मॉर्डर्न इंडोर सुविदाय होगी बैचलिन ट्रेनिंग सेटर फिटनेस सेंटर होस्टेल जैसी व्यवस्ता ही यहाँ मिलेगी बच्चों के लिए कीड्स जोन भी होगा ताकि उनमें स्पोर्ट्स को लेकर फिटनेस को लेकर उत्सामने कम उम्र में ही उनका प्रोफेशनल खिलो की तरफ रुजान बड़े यह पूरा कॉम्प्लेक्स आधुनिक सुविदाओं के साथ सार पेरा गेम्स के भी अनुकुल होगा डॉक्टर भीम राव अम्बेकर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में एथलिटिक्स और बास्केट बोल की आधुनिक सुविदाओं से भी युवा खिलाडियों को बहुत बदद मिलेगी भावी और बेनों काशी के अनवरत विकास की ये धारा गंगा जी की तरह ऐसे ही अवरल भरती रहे इसके लिए हम सभी को प्रयास करना है हाँ काशी की गंगा जी की स्वच्चता का जो संकल्प हमने लिया है उसे कभी मी भूलना नहीं है याद रखोगे ना जरा दोनों हाद उपर करके बोलिये रखोगे ना हमारी काशी साफ रहेगी ना हमारी काशी स्वच्च रहेगी ना हमारी मां गंगा स्वच्च रहेगी ना हम कोई गंगी नहीं करेगे ना हम कोई गंगी होने नहीं देंगे ना यह हमारी काची है, इस काची को हमें ही बचाना है, इस काची को हमें ही बनाना है, और हम सम्मिल करके बनाएंगे, सडकों को, गाटों को, बाजारों को, साफ रखना, यह हम सभी का काची वाच्यों का दाइत्व है, काची बाच्यों के विश्वात बाबा विश्वनात के आशिरवात से हमारे हर संचल्प शिद्ध होने ही वाले है एक बार फिर आप सब को बहुत बहुत बदाई हर हर महादेश धन्यवाद